नमस्कार दोस्तों, all Hindi idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप Google pay से किसी को भी payment कर रहे हैं या फिर आप अपना बैलेंस चेक कर रहे हैं बैंक अकाउंट में और अगर आपको invalid pin का problem आ रहा है, जैसे कि यहाँ पर आ, मैं पाँच सौ रुपया का payment सेंड करता हूँ और यहाँ पर जो भी मेरा पिन है उसे मैं डाल देता हूँ, ठीक है। तो उसके बाद में क्या होगा, इसके ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा और यहाँ पर जो payment वो payment नहीं होगा और यहाँ पर देख सकते हो कि invalid pin, your money has been not been debited और यहाँ पर लिखा हुआ है invalid pin after three unsuccessful try again, ठीक है। तो ये जो अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है और इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक करेंगे, आज की video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। उसके बाद में आपको Google pay को ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको लोगो मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है, जिस बैंक अकाउंट में ये प्रॉब्लम आ रही उसी बैंक अकाउंट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मिलेगा फॉरगेट UPI pin, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपका लास्ट सिक्स डिजिट जो एटीएम कार्ड का लास्ट का छः नंबर होता है, सोलह अंकों का कार्ड का नम, कार्ड के ऊपर नंबर होता है, उसका लास्ट का छः अंक अंक डाल देना है। उसके बाद में मंथ और ईयर एक्सपायरी डेट यहाँ पर डाल देनी। तो चलिए मैं सबमिट कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने डिटेल सबमिट कर दी। उसके बाद में यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए यहाँ से मैं अलाउ कर लेता हूँ। यहाँ पर एक आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो चलिए यहाँ से ओटीपी आ गया और ये ओटीपी आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। यहाँ पे मैंने ओटीपी डाल दिया। उसके बाद में यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है और आपको चार डिजिट का एटीएम का जो पिन होता है, जैसे आप पैसा विड्रॉल करते हैं एटीएम मशीन से, जो चार डिजिट का पिन डालते हैं वो आपको डाल देना है यहाँ पर। उसके बाद में यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है और चार डिजिट का नया एक पिन सेट करना है, जिसे आप किसी को payment कर रहे हैं तो आपको चार डिजिट का जो पिन है वो याद रह जाए। अगर आप बैलेंस चेक कर रहे हैं तो भी वही पिन आपको डालना, तो यहाँ पर एक पिन बना लीजिए। उसके बाद में इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, एक बार दोबारा वही पिन आपको डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपका पिन सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। और उसके बाद में आपने जो नया पिन बनाया उसे आप अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से मैं करके दिखा देता हूँ। पिन डाल दिया यहाँ पर मैंने और इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो कि ये मेरा बैलेंस दिखा दिया गया है। और यही पिन अगर आप किसी को payment कर रहे हैं तो भी यही पिन डालना, जिससे कि payment भी हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप invalid pin का प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं।